हेलो स्टूडेंट, chemistry की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है chemistry की प्रश्न बैंक के lesson नंबर 14 से क्वेश्चन नंबर 4 के आंसर को समझना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा क्वेश्चन है पेप्टाइड बंध क्या है। ठीक है, तो पेप्टाइड बंध असल में प्रोटीन के अंदर पाए जाते हैं और ये ऑब्जेक्टिव बन जाता है कि प्रोटीन में कौन से बंध पाए जाते हैं, तो आपका आंसर होना चाहिए पेप्टाइड बंध पाए जाते हैं। इसका उल्टा भी पूछ सकते हैं, पेप्टाइड बंध किस में पाए जाते हैं, तो प्रोटीन में पाए जाते हैं। अब प्रोटीन होते क्या है? प्रोटीन असल में अल्फा अमीनो अम्ल के बहुलक होते हैं, मतलब अमीनो अम्ल की बहुत सारी इकाइयाँ आपस में जुड़कर प्रोटीन की रचना बनाती है या प्रोटीन बनाती है। ठीक है, अब क्या होता है कि अमीनो अम्ल जो होते हैं वो ऐसे यौगिक है जिसमें कम से कम एक एमीन समूह और एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप होना ही चाहिए। अब ज़्यादा की कोई लिमिट नहीं, ज़्यादा मात्रा में भी हो सकती है और बराबर की भी कोई कंडीशन नहीं है। अमीनो समूह ज़्यादा भी हो सकते हैं या कार्बोक्सिलिक समूह भी ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है ना, पर दोनों कम से कम एक एक तो होना ही चाहिए उस यौगिक के अंदर, तब उसको हम अमीनो अम्ल बोलेंगे। ठीक है, एमिन से आया अमीनो और कार्बोक्सिलिक अम्ल से आया अम्ल, इस तरह से इसका नाम बना एमिनो अम्ल। ठीक है, तो एमिनो अम्ल, एक अमीनो अम्ल का जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है वो दूसरे अमीनो अम्ल के एमीन ग्रुप से क्या करता है, क्रिया करता है। ठीक है, अब ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप का OH और NH2 ग्रुप का H, तो OH और H के मिलने से H2O बनेगा, मतलब कंडेंसेशन संघनन होगा और इस तरह से पानी का एक अणु निकल जाएगा। अब यहाँ से OH जाने से सिर्फ CO बचेगा और यहाँ H जाने से सिर्फ NH बचेगा। तो यहाँ CO और NH, ये देखिए CO और NH के बीच में क्या बन जाता, बंध बन जाता, और इसी CONH बंध को हम क्या बोलते हैं, पेप्टाइड बंध कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर हमने दो अमीनो अम्ल का उदाहरण लिया है, ग्लाइसिन और एलेनिन, ये दो अमीनो अम्ल जुड़े हैं तो ये पेप्टाइड बंध बना है। चूँकि ये दो अमीनो अम्ल के बीच बना है इसलिए इसे डाईपेप्टाइड बंध बोलेंगे। ठीक है, अगर तीन अमीनो अम्ल जुड़ते तो ट्राईपेप्टाइड बंध, चार अमीनो अम्ल जुड़ते तो टेट्रापेप्टाइड बंध, ऐसे कई अमीनो अम्ल आपस में पे-, पेप्टाइड बंध द्वारा जुड़ेंगे तो उसे फिर पॉलीपेप्टाइड बंध कहते हैं। ठीक है ना, तो इस तरह से हमारा आंसर हुआ प्रोटीन अल्फा अमीनो अम्ल के बहुलक होते हैं जिसमें एक अमीनो अम्ल का कार्बोक्सिलिक ग्रुप दूसरे अमीनो अम्ल के एमीन समूह से सहयोग करके जो CONH बंध बनाता है, इसी CONH बंध को पेप्टाइड बंध कहते हैं। उम्मीद है आपको आंसर समझ में आ गया होगा। अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक आप पढ़ते रहिए। Best of luck for your exam.